आज की इस वीडियो में Bihar board matric inter result से संबंधित न्यूज़ को पाएंगे। यहाँ पर जानेंगे कि इंटर का रिजल्ट कब तक में आ जाएगा और मैट्रिक का रिजल्ट कब तक में आएगा और मैट्रिक रिजल्ट से संबंधित ऑफिशियल नोटिफिकेशन एक आज जारी हुआ है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है मैट्रिक के छात्रों के लिए। उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी हम दिखाएंगे कि उनके लिए क्या नोटिफिकेशन है। और यहाँ पर जो इंटर के छात्रों के लिए न्यूज़ है, देख सकते हैं आज का Bihar Board छात्रों का रिजल्ट तैयार, वेरिफिकेशन बाकी। तो चलिए इनसे पहले जो आज का मुख्य मुख्य समाचार है इनको भी हम जान लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि पहली बार पटना से राज्य भर के बच्चों के खाते में जाएगा पैसा और इसके लिए जो है कि 1509 करोड़ की राशि स्वीकृत कर दी गई है। सभी छात्र के जो है अब खाते में ही राशि जाएंगे। पोशाक की राशि प्रारंभिक के बच्चों को जल्द मिलेगी और बीपी ने शिक्षा विभाग को दिए 504 करोड़। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यह वीडियो। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर डालें। और यहाँ पर देखिए सभी छात्रों के लिए छात्रवृत्ति के लिए काफ़ी खुशखबरी है। सभी छात्र को कितना छात्रवृत्ति मिलेगा तो यहाँ पर पूरा डिटेल्स है। और इस न्यूज़ का कटिंग चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम में जाए, सर्च करें Samrat Sir Mathematics, वहाँ पर यह कटिंग मिल जाएगा। या फेसबुक चलाते हैं तो वहाँ पर सर्च करें S A M R A T S I R Samrat sir, वहाँ पर ये पोस्ट आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत जो है कि सभी छात्राओं को दस हज़ार मिलेंगे। वहीं मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना जो मैट्रिक में पास की है फर्स्ट डिवीजन से, चाहे जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हो या बी सी टू के, इनको दस हज़ार मिलेंगे। वहीं मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना दसवीं में जो भी फर्स्ट डिवीजन किया है मैट्रिक इंटर का छात्र, सभी के लिए दस हज़ार मिलेंगे। उसके बाद मुख्यमंत्री बालिका बालक साइकिल योजना का तीन हज़ार रुपया मिलेगा साइकिल योजना के तहत। और मुख्य बिहार शताब्दी मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना के तहत जो है कि नौवीं एवं नौवीं से बारहवीं के छात्राओं के लिए पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे। और मुख्यमंत्री पोशाक योजना जो है पहला दूसरा के विद्यार्थी को छः सौ मिलेंगे। वहीं तीसरा तीसरा से पाँचवा तक के सभी छात्र छात्राओं के लिए सात सौ रुपये मिलेंगे। और मुख्यमंत्री पोशाक योजना के तहत छठा से आठवीं तक के छात्राओं और छात्र के लिए एक हज़ार, मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत सातवीं से बारहवीं तक के छात्राओं के लिए तीन सौ रुपये, छात्रवृत्ति योजना के तहत जो है कि एक पहला से चौथा तक के विद्यार्थी को छः सौ, पाँचवा से छठा तक के विद्यार्थियों को एक हज़ार और सातवीं से जो है दसवीं तक के विद्यार्थी को अठारह सौ प्रति विद्यार्थी का लाभ मिलना है। तो ये तो छात्रवृत्ति वाला हो गया। अब चलिए रिजल्ट से संबंधित न्यूज़ को हम जान लेते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि स्कूलों में हर कक्षा के शिक्षक बनाएंगे Whatsapp group. अब Whatsapp group पर ही पढ़ाई होगी।
यहाँ पर देख सकते हैं कि Bihar Board छात्रों का रिजल्ट तैयार, वेरिफिकेशन बाकी। संवाददाता पटना। Bihar Board इंटर के छात्रों का रिजल्ट तैयार हो चुका है। मार्क्स जो है कि सॉफ्टवेयर में अपलोड किए जा चुके हैं। तीनों स्ट्रीम में अधिकतम मार्क प्राप्त करने वाले छात्रों की कॉपी और छात्रों का फिजिकल वेरिफिकेशन बाकी है। और फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद छात्रों का रिजल्ट जारी किया जाएगा। पहले 28 मार्च तक जारी की जानी थी, लेकिन लॉकडाउन की वजह से एक दो दिन ज़्यादा लग सकते हैं। तो ये तो हो गया। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि मैट्रिक कॉपी की जांच जो है बढ़ा दी गई है। तो चलिए यहाँ पर हम आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है। छः बज के बयालीस मिनट पर ट्वीट किया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि Bihar school examination board Shri Anand Kishore अध्यक्ष बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने आज बताया कि कोरोना महामारी से निपटने के लिए एहतियाती तौर पर वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2020 की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य दिनांक 31/3/2020 तक स्थगित रहेगा। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अब 31 तक मैट्रिक की कॉपी जांच नहीं होगा जो बच गया है। अब इस प्रकार से मैट्रिक इंटर रिजल्ट की बात करें तो इंटर का रिजल्ट मार्च में आ सकता है, लेकिन मैट्रिक रिजल्ट मार्च में आने की कोई संभावना नहीं है। इकतीस मार्च तक कॉपी जांच जब बंद ही रहेंगे तो मेरे ख्याल से दो तीन दिन लग जाएंगे जो कॉपी बचे हैं मैट्रिक का उनको जांच करने में। और मैट्रिक का जो है रिजल्ट 10 अप्रैल के अब बाद ही आ सकता है। तो मैट्रिक इंटर रिजल्ट से संबंधित सभी जानकारी हेतु इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।